income tax के अंदर हमें कुछ बेसिक टर्म्स और बेसिक पॉइंट्स समझना होगा जो कि चैप्टर नंबर वन में बताया गया है हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो सर बेसिक टर्म्स क्या समझेंगे, बेसिक चीज़ें क्या समझेंगे, वो एक एक करके समझ लेते हैं, क्योंकि न्यू सब्जेक्ट है तो इसके अंदर कुछ वर्ड यूज होता है जैसे assessment year, previous year, SSC, कुछ एक वर्ड्स हैं उसको हम अच्छे से समझ लेते हैं टर्म्स को, फिर आगे टू भी कंटिन्यू करेंगे। तो फर्स्ट चैप्टर में बेसिकली इन्हीं बातों पर डिस्कशन किया गया है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि what is the meaning of, दो चीज़ों की मीनिंग को देखेंगे। एक समझेंगे हम असेसमेंट ईयर, असेसमेंट ईयर, और साथ के साथ एक हम समझने वाले हैं प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर। ये दोनों होता क्या है असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर हम देखते हैं। <clears throat> लेट सपोज एक एग्जांपल ले लेते हैं हम, मान लेते हैं हमारा <clears throat> एक चार दो हजार अठारह, एक साल मान लिया, 2018 की जगह पे 2000 हम 20 मान लेते हैं। ये ईयर जो है ना हमारा, ये एंड कब होगा? ये ईयर हमारा एंड हो जाएगा, ये एंड हो जाएगा इकतीस तीन, इकतीस तीन दो हजार इक्कीस, इकतीस तीन दो हजार इक्कीस में एंड होगा, है ना? क्लियर? आप सभी को पता है ना ये ईयर तो हुआ यूँ। <coughs> मान लेते हैं कि एक पर्सन है मिस्टर राम, मिस्टर राम बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, ये जॉब करता है। तो बताइए इसे सैलरी कब मिलेगा? हर मंथली मिलेगा, हर महीने इसे सैलरी मिलता जाएगा, जो भी पूरे मंथ ईयर में मंथ होगा उसमें मिलता जाएगा सोन। तो अगर मैं राम से बोलूं कि भाई तुम्हें सैलरी मिला है, अपने घर बाद में जाना, पहले आप मेरे पास आइए और मुझे टैक्स दीजिए, यानी गवर्नमेंट अगर कहती इससे कि आप मेरे पास आइए और पहले मुझे टैक्स दे के जाइए, तो फिर क्या राम के लिए या किसी भी पर्सन के लिए पॉसिबल है? चलो राम मान भी लेता है, इंडिया के अंदर देखा जाए तो कम से कम 40 से 50 करोड़ की आबादी ऐसी है जो कि सैलरीड पर्सन है। तो जो जॉब करते हैं उनकी सैलरी अगर अच्छी खासी है, अगर उसे टैक्स देने जाना होगा तो कितनी लंबी लाइन लग जाएगी, सोच, सोचो, इमेजिन। तो जो जॉब कर रहा है उसके लिए पॉसिबल ही नहीं है कि वो हर महीने की कमाई, कमाई तो हर महीने कर रहा है, ये इस महीने भी इसने अर्निंग किया, इस महीने भी किया, इस महीने भी किया, इस महीने भी किया, लेकिन इसके लिए पॉसिबल नहीं है कि हर महीने जाके टैक्स दे। चलिए दूसरा पर्सन मान लेते हैं, मान लेते हैं मिस्टर मोहन।
ये बिजनेसमैन है, ये बिजनेसमैन है, इससे बोला गया कि आप हर दिन टैक्स जमा करिए, तो क्या पॉसिबल है वो हर दिन अपने बिजनेस का प्रॉफिट निकाल पाए? नहीं निकाल सकता। कुछ तो ऐसे भी होते हैं जो कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं, तो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन तो रात के 12 बजे तक होता है, यानी इससे बोला जाए हर महीने आप टैक्स जमा करिए, तब भी मोहन बोलेगा नहीं नहीं नहीं, हमसे तो नहीं हो सकता जी, हर महीने तो हम पी एंड एल कैसे बनाएंगे, अपना प्रॉफिट एंड लॉस कैसे बनाएंगे, अपना हम बैलेंस शीट कैसे बनाएंगे, हम कैसे टैक्स निकालें, कस्टमर तो रात को 12 बजे भी सामान ले लेता है, तो हम नहीं कर सकते। अच्छा, यानी आप देख पा रहे हो इन दोनों के लिए पॉसिबल ही नहीं है कि वो इस साल में टैक्स जमा कर पाए। जो हमारा साल है ये, इस साल में टैक्स जमा करना पॉसिबल ही नहीं है, इस साल में टैक्स को जमा करना पॉसिबल नहीं है। एग्री? आप एग्री करते हैं इस बात से या कर सकते हैं ये टैक्स जमा? बताइए, कमेंट में बताइए। चलिए आपसे सुनना चाहता हूं, क्या आप इनकम कमाते ही सरकार को टैक्स दे दोगे या नहीं दे पाओगे उस टाइम पे? पहले आपको कैलकुलेशन का टाइम तो चाहिए, समय तो चाहिए ना। क्वेश्चन है सर ओनली जॉब वालों को ही टैक्स देना होता है? नहीं, सभी को टैक्स देना होता है। हम वो भी देखेंगे किस किस को टैक्स देना पड़ता है, किस व्यक्ति को, पर्सन को देना पड़ता है, वो देखेंगे हम अभी। अक्षय बताइए। तो जवाब आया कि सर इसके अंदर इस साल में तो टैक्स देना पॉसिबल नहीं है। गवर्नमेंट ने बोला चलो इस साल में, मतलब यहां पे नहीं दे रहे तो आप 31 मार्च को टैक्स दे देना। अगर 31 मार्च को आपने टैक्स नहीं दिया तो आपके ऊपर 1 लाख रुपए की पेनल्टी लगाई जाएगी, अगर गवर्नमेंट ऐसा सख्त कानून बना दे। तो 31 मार्च को 12 बजे रात तक सेल किया हमने, 12 बजे के बाद ही होगा 1 अप्रैल तो। और क्या हम विद इन अ सेकेंड इतनी सारी बैलेंस शीट के अंदर आइटम को डिटेल करना और इतना सारा खर्चे को लेके पी एंड एल बना सकते हैं एक सेकंड में? बताइए, क्या एक सेकंड के अंदर हम अपना प्रॉफिट एंड लॉस प्रिपेयर कर लेंगे? अमेजॉन ले लो, फ्लिपकार्ट ले लो, ये भी तो बिजनेस है। 12 बजे भी आप ऑर्डर टिच बुक कर देते हो। ऑर्डर बुक करने के बाद क्या इन कंपनी के लिए पॉसिबल है एक सेकंड के अंदर अपना प्रॉफिट बता के और एक सेकंड में जमा कर दे, ओहो फाइन लग जाएगा कल? तो नहीं पॉसिबल। तो इस साल में किसी के लिए पॉसिबल ही नहीं है कि वो अपना टैक्स निकाल के जमा कर दे। अच्छा जी, तो सर क्या टैक्स नहीं देना होगा? देना होगा। मैंने ऐसा कब कहा कि नहीं देना होगा? मान लेते हैं यहां से साल, नया साल स्टार्ट हो गया, हैप्पी न्यू ईयर, और हैप्पी न्यू ईयर क्या होगा 2021, और ये वाला ईयर कब एंड हो जाएगा? हैप्पी न्यू ईयर का एंड कब होगा?
इकतीस तीन दो हजार दो हजार बाईस। लो जी लो जी लो, इस ईयर का दी एंड यहां पे होगा। सरकार क्या कहती है <laughs> कि भाई इस साल आप पूरे साल में जितना मर्जी पैसा कमाएं, हम आपको नहीं टोकेंगे, हम आपको परेशान बिल्कुल नहीं करेंगे, जितना मर्जी इस साल में पैसा कमाइए, हम आपको कुछ नहीं बोलने वाले। तो सर आपको हम थोड़ा मोहलत देंगे। मान लीजिए आपको मैंने टाइम दे दिया इतना, यानी इकतीस सात दो हजार इक्कीस, तो कितने महीने का टाइम दे दिया गया आपको जी? आपको टाइम दे दिया गया अप्रैल, मई, जून, जुलाई, फोर मंथ का, फोर मंथ की टाइम दे दिए गए। आपका जो भी व्हाटएवर इनकम है, जैसे भी इनकम कमाते हैं, उस इनकम को कैलकुलेट करिए आप। कैलकुलेट करने के लिए हम चार महीने का समय देते हैं। अगर चार महीने में भी आप कैलकुलेट नहीं कर पाए तो हम आपसे टैक्स ले लेंगे, हम आपसे पेनल्टी भी लेंगे, आपको जेल भी भेजेंगे, सारा काम करेंगे आपके साथ। तो बताइए, अगर कोई बोलता है जी चार महीने भी कम है, तो समझो कितना नालायक है वो। ऐसे लोगों को तो जेल हो ही जाना चाहिए, चार महीने कम है। लेकिन बीच में फिर बड़ी-बड़ी कंपनी कूद पड़ी, बोली कि भाई साहब हमारा बैलेंस शीट पी एंड एल में इतने आइटम है ना, आप सोच नहीं सकते, हमें थोड़ा और मोहलत दो। गवर्नमेंट ने बोला ठीक है, जो भी कंपनीज हैं यानी प्राइवेट लिमिट, उनको हमने टाइम दिया तीस नौ तक दो हजार इक्कीस। यानी साधारण व्यक्ति, हम और आप, हम और आप जैसे व्यक्ति इंडिविजुअल, उनका लास्ट डेट ये है इंडिविजुअल। हम देखेंगे भी, आगे भी पढ़ेंगे, और कंपनी वगैरह के लिए ये डेट रखा गया। हम अभी इस पे फोकस करते हैं, कंपनी के लिए वो मैंने एक्स्ट्रा बातें बता दी हैं आपको। यानी यहां से यहां तक जो भी पैसे कमाएंगे सर, क्या उस वाले पे कमाई पे अगर हमें टैक्स देना हो तो हम इस साल नहीं देंगे। यानी ये साल जो था हमारा, ये साल हम कमाए गए, कमाए गए, इनकम कमाते रहे, कमाते रहे, टैक्स नहीं देंगे, नहीं देंगे, नहीं देंगे। और ये वाला साल में ओ हो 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 गुना भाग जमा घटा कर लो और यहां तक सरकार को, गवर्नमेंट को टैक्स दे दो, टिक, गवर्नमेंट को टैक्स दे दो। अगर इस तारीख से लेट हुए तो जेल जाने के लिए तैयार रहो।
आप मुझे बताइए, सिंपल सा जवाब देना, जिस साल पैसे कमाए जा रहे हैं क्या उस साल हम टैक्स दे पाएंगे? जिस साल पैसे कमाए जा रहे हैं क्या उस साल हम टैक्स दे पाएंगे? सिंपल सा जवाब दें आप। तो जवाब है सर नहीं दे सकते सर, हमें तो अगले साल में जाना पड़ेगा। बिल्कुल। और इस साल में बैठ के क्या करेंगे? यहां पे बैठ के क्या करना है हमें? यहां पे बैठ के हमें कैलकुलेशन करना है। कैलकुलेशन, यहां पे बैठ के हमें कैलकुलेशन करना है। सर जो ये कैलकुलेशन करना है, क्या ये कैलकुलेशन जो करेंगे वो यहीं से यहीं तक करेंगे? बिल्कुल। अगर इसके बाद आपका मन करता है कैलकुलेशन करने का तो जेल में बैठ के करिएगा कैलकुलेशन, हम आपको आगे नहीं जाने देंगे। कैलकुलेशन को बोलते हैं हम असेसमेंट, कैलकुलेशन को बोला जाता है असेसमेंट। तो जिस साल में कैलकुलेशन किया जाएगा उसको बोलेगा, बोला जाएगा असेसमेंट ईयर। जिस साल में कैलकुलेशन किया जाएगा बोला जाएगा असेसमेंट ईयर। और हम असेसमेंट ईयर में कैलकुलेशन तो करेंगे, लेकिन किस साल की इनकम के लिए करेंगे? असेसमेंट ईयर में कैलकुलेशन तो करेंगे, लेकिन किस साल की इनकम के लिए करेंगे? तो जवाब है सर हम इस साल की इनकम के लिए इस साल में कैलकुलेशन करेंगे। तो सर कैलकुलेशन जो करेंगे वो हम करेंगे किस साल की? पिछले साल की, यानी प्रीवियस ईयर, यानी प्रीवियस ईयर। जो भी नोट्स है सारे नोट्स मैं अपलोड करूंगा इसके अंदर, कोई बुक लेने की आवश्यकता नहीं है। सिंपल टेन ईयर लेना, टेन ईयर जो शिवदास एंड सन्स का आएगा वो पूरा का पूरा मैंने अपडेट किया है और एक एक चीज मैंने खुद उसके अंदर लिखा है, तो आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना, आपको वही नोट्स लेना है, बिल्कुल वैसे ही पढ़ाया जाएगा, बुक के झमेले में नहीं पढ़ेंगे। इनफैक्ट मैं पीडीएफ तो अपलोड कर ही दूंगा। तो सर एक बात समझ में आया, असेसमेंट ईयर का मतलब जिस साल कैलकुलेशन करते हैं, प्रीवियस ईयर का मतलब जिस साल इनकम कमाया जाता है, यानी इनकम इस साल कमाया तो प्रीवियस ईयर का मतलब in which year income is earn. समझ में आया कि नहीं आया? Assessment year in which year income is calculated. अगर मैं बोलता हूं कि असेसमेंट ईयर 18-19 का टैक्स निकालो, असेसमेंट ईयर 18-19 का, तो आप कौन से साल की इनकम कैलकुलेट करेंगे? मैंने कहा 18 और 19 असेसमेंट ईयर है, शॉर्ट फॉर्म में एआई बोलूंगा। तो आपको मैंने बोला कि 18-19 का टैक्स निकाले असेसमेंट ईयर, क्या आप 18-19 का सेल परचेस लेके बैठ जाएंगे? क्या आप 18-19 की सैलरी लेके बैठ जाएंगे? बताइए कौन से साल का आप सारी चीजें लेंगे? जवाब मुझे बहुत जल्दी आना चाहिए, बताइए कौन से साल का लेंगे?
तो जवाब मिल गया सर, हम लेंगे पिछले साल का प्रीवियस ईयर 18-19 में हम किसका लेंगे, 17-18 का, यानी इनकम आएगा 17-18 का। तो वेरी वेरी सिंपल, अगर आपसे कोई पूछे कि असेसमेंट ईयर क्या होता है, assessment year that year in which year tax is calculated for previous year income, जो प्रीवियस ईयर का इनकम है उसके ऊपर कैलकुलेट किया जाता है, उसे क्या बोलते हैं हम, असेसमेंट ईयर। और प्रीवियस ईयर वो साल होता है जिस साल पैसे कमाए जाते हैं। कोई शक, कोई दिक्कत, कोई परेशानी यहां तक क्लियर है ईच एंड एवरीथिंग? चलिए आप मुझे बताइएगा, आप मुझे बताइएगा ध्यान से, अक्षय भी देख रहे हैं और सभी बच्चे जो भी देख रहे हैं एप्लीकेशन पे भी, आप मुझे बताना क्या असेस प्रीवियस ईयर जो ये वाला साल है ये हमेशा 12 महीने का रहेगा या 13 महीने का भी हो सकता है या फिर 8 महीने का भी हो सकता है। जो प्रीवियस ईयर है can be less than 12 month, simple सा। क्या प्रीवियस ईयर हमारा 12 महीने या 12 महीने से कम का भी हो सकता है क्या है? जवाब है यस। है सर, बिल्कुल। आपने अगर मान लो, आप मेरी बात सुने लो आज, अगर सपोज करिए आपने बिजनेस स्टार्ट ही करा है, यहां पे इस जगह पे बिजनेस स्टार्ट किया है, स्टार्ट किया है, तो आपका प्रीवियस ईयर कितना होगा? इत्तू सा होगा, इत्तू सा, इत्तू सा प्रीवियस ईयर है। तो क्या ये पूरे 12 महीने होंगे? ना जी ना। तो जिस साल बिजनेस स्टार्ट होता है ऑन that year हमारा previous year less than 12 month हो सकता है, लेकिन असेसमेंट ईयर तो हमेशा पूरा साल ही काउंट करेंगे। Assessment year always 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 12 month, इस बात का ध्यान रखना है। Assessment year is always 12 month, but previous year can be 12 month और लेस देन 12 मंथ। लेकिन 12 महीने से ज्यादा मत बोल देना भाई साल, फिर तो गलती हो जाएगा आपका, ठीक है जी सर। अभी समझ लिया असेसमेंट ईयर क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्या होता है, और प्रीवियस ईयर 12 महीने से कम का भी हो सकता है और 12 महीने से ज्यादा का भी हो सकता है। अब कुछ एक पॉइंट एक्सेप्शन है यहां पे, कुछ एक एक्सेप्शन है जो मैं लिखने वाला हूं। एक्सेप्शन ये है कि मैंने अभी आपको सिखाया कि जो यहां से यहां तक इनकम कमाया जाएगा उस इनकम पे टैक्स हम यहां ना देके हम यहां पे कैलकुलेट करके देंगे। लेकिन कुछ ऐसे केसेस हैं जिस केस में आप इनकम यहां से यहां तक कमाएंगे, इनकम यहां से यहां तक कमाएंगे और टैक्स भी इसी साल देना पड़ेगा, टैक्स भी आपको इसी साल देना पड़ेगा। कुछ ऐसे एक्सेप्शन केसेस हैं। तो सर ऐसा क्या केसेस है? नंबर वन, सपोज करो आप हिंदुस्तान से परमानेंटली बाहर जा रहे हो, जैसे विजय माल्या चले गया, और आप परमानेंटली या लॉन्ग टाइम के लिए और आप वापस ही नहीं आओगे, तो क्या गवर्नमेंट आपसे टैक्स लेने के लिए बाहर जाएगा? अमेरिका में बोलेगा कि अक्षय जी आप मुझे टैक्स दीजिए, आप नहीं दे के आए थे? नहीं हो सकता ना जी, नहीं हो सकता। तो अगर कोई व्यक्ति परमानेंटली इंडिया से बाहर जाता है, तो जब बाहर जाते हैं ना, तो हमारा जो पासपोर्ट होता है उसके ऊपर वीजा लगा होता है, उसके ऊपर स्टैंप लग जाता है, परमानेंटली जा रहा है, जॉब के लिए जा रहा है, विजिटिंग के लिए जा रहा है, सब कुछ लगा होता है। तो in case of permanently, permanently leaving India, leave India, permanently leave India, मैं पूरा नोट्स भी दूँगा, उस नोट्स, नोट्स में से जो मैंने हैंड रिटन नोट्स भी मिलेंगे आपको, जिसको पूरा कॉपी करना है आपने। अगर कोई व्यक्ति परमानेंटली इंडिया को छोड़ के जाता है, मेरे पास स्पेस कम है इसलिए मैंने पूरा नहीं लिखा, तो टैक्स बताओ कब देगा? ऐसे सिनेरियो में जिस साल कमाया है उसी साल उसे टैक्स देना होगा, तभी इंडिया छोड़ के जा सकता है। नंबर दो, short duration business, duration business, business ये कौन सा बिजनेस है सर? कुछ ऐसे बिजनेस होते हैं जो कि बहुत कम समय के लिए किया जाता है और उसके बाद उस बिजनेस को परमानेंटली खत्म कर दिया जाता है। तो मान लो कि मैंने जन्माष्टमी है, जन्माष्टमी पे एक बिजनेस करने का सोचा और मैंने बोला इसी साल करेंगे, इसके बाद कभी नहीं करेंगे हम। तो ऐसे बिजनेस के लिए गवर्नमेंट कहती है कि आपके लिए एक्स्ट्रा टाइम की जरूरत क्यों है, आप जिस साल पैसे कमाएँगे उसी साल आपको टैक्स देना पड़ेगा। नंबर थ्री, डिसकंटिन्यू बिजनेस। आपने अपने व्यापार को पूरी तरीके से बंद कर दिया, बिजनेस को पूरी तरीके से बंद कर दिया है, तो गवर्नमेंट क्या कहता है कि आपने अपने बिजनेस को तो बहुत पुराने समय से चलाते ही आ रहे थे, अगर आप इस जिस साल बंद करेंगे उस साल के लिए आपके लिए कोई असेसमेंट ईयर नहीं होगा, जिस साल आपने पैसे कमाया है उसी साल आपको टैक्स देना होगा। डिसकंटिन्यू में आपका बिजनेस बंद हो रहा है, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए आप कोई त्यौहार वगैरह पे कर रहे हो इस तरीके का। नंबर चार, non residence, non residence shipping business, shipping business. अगर मुझे अमेरिका से कुछ सामान मंगाना हो और शिप के थ्रू, तो हो सकता है कि एक महीना भी लग जाए, हो सकता है दो महीने भी लग जाए।
और जब ये वापस चले जाते हैं अमेरिका से सामान देके, तो उस सिचुएशन के अंदर वो कब वापस आएगा हमें नहीं पता होता। तो शिपिंग बिजनेस के केस में भी हमें जिस साल उसने पैसे कमाए हैं, और नॉन रेजिडेंट होना चाहिए, नॉन रेजिडेंट क्या होता है हम देखेंगे बाद में, तो उसको उसी पे टैक्स देना पड़ेगा। समझ लो फॉरेनर कोई है शिपिंग बिजनेस वाला, बाहर की कंपनी है और इंडिया में पैसे कमा लेती है, तो उसे उसी टाइम पे टैक्स देके फिर भारत से बाहर जाने दिया जाएगा। तो अभी हमने असेसमेंट ईयर, प्रीवियस ईयर और प्रीवियस ईयर के कुछ एक्सेप्शन देख लिए हमने, और हमारा previous year can be less than 12 month हो सकता है, वो भी देखा। फटाफट से नोट करिए, इसमें कोई डाउट है तो पूछिए, इसमें कोई डाउट है तो पूछिए, फिर हम आगे चलें। इसमें कोई डाउट है तो पूछे, फिर हम आगे चलते हैं। आ, एप्लीकेशन पे भी जिन बच्चों ने कोर्स बाय कर रखा है तो एप्लीकेशन पे भी आप सभी को दिख जाएगा लाइव क्लास में, आप जब मर्जी वीडियो देख सकते हैं। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। डन। कोई समस्या है तो बताएं। कंप्लीट। क्लियर। सीएमए का income tax, देखो मैं एक चीज क्लियर कर दूं, आपका नेम है सवीन, तो income tax में तो आपका ऐप पे तो मैं डाल ही रहा हूं, तो सीएमए हो चाहे आपका BCom हो, चाहे सीए हो, चाहे सीएस हो, सबका सिलेबस सेम ही रहता है, बस फर्क ये है कि उसमें एमसीक्यू पैटर्न पे आता है आपका एग्जाम, तो वो तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप खुद ही कर सकते हैं, ठीक है ना। एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में तो मैं डाल दूँगा, बाकी एमसीक्यू नहीं, मैं इसे मेनली फोकस रहेगा, मैं कॉन्सेप्ट सारा समझाऊं, और अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आता है तो एमसीक्यू डेफिनेटली आप कर लोगे। बाकी कॉन्सेप्ट में कोई दिक्कत आती है तो डेली साढ़े नौ बजे यूट्यूब पे मैं लाइव आऊँगा, और एप्लीकेशन पे तो लाइव रहता ही रहता हूँ मैं, तो उसके अंदर स्पेशली डाउट भी आप किसी भी टाइम पूछ सकते हो, तो उसके लिए आप कुछ भी कॉन्सेप्ट वाइज पूछ सकते हो मेरे से। चलिए इसे इरेज कर देते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। हम बेसिक टर्म्स देख लें, जो कि पहला चैप्टर हमें सिर्फ बेसिक टर्म्स के बारे में ही नॉलेज देता है, और बेसिक टर्म्स के बारे में क्या-क्या नॉलेज देता है वो भी देखते हैं। इसे मैं इरेज कर देता हूं। हमने दो वर्डिक देख लिया है, एक हमने देख लिया है असेसमेंट ईयर और एक हमने देख लिया है प्रीवियस ईयर। चलिए एक और डेफिनेशन हमें देखना है, एसएससी। एसएससी सर एसएससी कौन होता है इसे देखते हैं हम, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करके। मान लो कि मैं सरकार को टैक्स देता हूं तो मैं एसएससी हूं, मेरा नाम अनुज कुमार सिंह है, तो उससे सरकार को लेना देना नहीं है। सरकार सिंपल से वर्ड डालेगा कि एसएससी टैक्स दे रहा है। आप टैक्स नहीं देते तो आप एसएससी नहीं हो। तो सर टैक्स देना कब है? मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं कि अगर आपकी इनकम मान लेते हैं ढाई लाख, अगर आपकी इनकम ढाई लाख रुपए तक है तो आपको टैक्स पता है कितना देना है? निल। लेकिन अगर मान लो आपकी इनकम ढाई के जगह पे तीन लाख हो तो बाकी बचे हुए पचास हजार पे आपको दस परसेंट के हिसाब से पांच हजार सरकार को टैक्स देना है। तो मुझे आप जवाब दीजिएगा, मेरी इनकम एक लाख रुपए है तो क्या मैं सरकार को टैक्स दूँगा? तो जवाब है सर आप क्यों दोगे टैक्स, क्योंकि ढाई लाख रुपए तक तो सरकार ने माफ किया हुआ है। तो मेरी इनकम अगर एक लाख रुपए है और मैं सरकार को टैक्स नहीं देता तो मैं एसएससी नहीं हूँ। अगर मेरी इनकम पाँच लाख रुपए है तो क्या मैं सरकार को टैक्स दूँगा या नहीं दूँगा? तो जवाब है यस सर, आप सरकार को टैक्स दोगे। तो इसका मतलब मैं क्या माना जाऊँगा, एक मैं एसएससी माना जाऊँगा।
तो सिंपल सा वर्ड है एसएससी का कि अगर आपकी इनकम थ्रेशोल्ड लिमिट से ऊपर है, सरकार को टैक्स पेमेंट करते हो तो उसे टैक्स पेयर बोल देते हैं या एसएससी बोल देते हैं, ठीक है ना। इसी को हम टैक्स पेयर भी बोल देते हैं और एसएससी, थोड़ा डिफरेंस है इनमें, लेकिन उतने बारीकी पे अभी नहीं जा रहे हम। और अगर मेरी इनकम लिमिट से कम है तो मैं एसएससी नहीं हूं या फिर मैं टैक्स पेयर नहीं हूं। क्लियर? जवाब आ गया सर क्लियर, ठीक है। यानी एसएससी भी समझ में आ गया। तो सर एसएससी कितने टाइप के होते हैं, टाइप ऑफ एसएससी, और मैं एसएससी को यहां पर्सन बोलूंगा। income tax में सेक्शन जो है हमारा income tax एक्ट का 2 सबसेक्शन 31 में कुछ पर्सन के बारे में डिस्कशन किया गया है कि पर्सन कौन-कौन होता है, यानी कौन-कौन टैक्स दे सकता है। अक्षय का एक क्वेश्चन आया था क्या सर सिर्फ सैलरी जिनकी होती है उन्हीं का टैक्स देना है? नहीं, ऐसा नहीं है। पर्सन इंडिविजुअल होता है, इंडिविजुअल। सर इंडिविजुअल का मतलब क्या है? कोई भी व्यक्ति जो अकेला है, जैसे कि मान लो राम, सीता या फिर मोहन, हम जैसे आप जैसे बिल्कुल साधारण व्यक्ति अकेला, हमें सरकार को टैक्स देना है जाके, तो हम किस कैटेगरी में आएंगे? इंडिविजुअल में। इन कैटेगरी वालों की लास्ट डेट जो है, जो लास्ट डेट है टैक्स देने की, वो हर साल की 31/7 होती है। हर साल के मतलब असेसमेंट ईयर 31/7 लास्ट तारीख। इसके बाद एक होता है हमारा ये इंडिविजुअल हो गया, एक होता है HUF, Hindu undivided family. Sir ये कौन होता है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली? कुछ लॉ बनाए गए हैं हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली यानी हिंदू के लिए। कई बार क्या होता है कि किसी बिजनेस में पूरा का पूरा परिवार लगा होता है और वो सारे परिवार वहां पे काम कर रहे होते हैं, तो हर परिवार को अलग-अलग टैक्स ना देके वो क्या करता है, उसमें से एक जो मुखिया होता है वही टैक्स भर देता है। तो इसके अंदर मुखिया की हम बात करें ना, जैसे आपने देखा होगा जो फैमिली बिजनेस होता है तो उसमें सभी मिले हुए हैं, तो वो एचयूएफ के नाम से टैक्स भी भरते हैं। तो इसके अंदर जो मुखिया होगा, जो मेन पर्सन होगा, उसे हम बोलेंगे कर्ता। इंग्लिश में भी ऐसे ही लिखा जाएगा और, और हिंदी में भी कर्ता बोलेंगे, यानी मुखिया। टैक्स कौन देगा? ये देगा एचयूएफ। एचयूएफ जैसे एग्जाम्पल, जैसे ब्रदर्स, जैसे मैंने बोला कि आ, <coughs> राम, एंड सन्स, या फिर आपने कई बार बिजनेस के बोर्ड के आगे लिखा होगा ब्रदर्स। तो ये बेसिकली एक बिजनेस होता है जो कि परिवार का होता है और इतने बड़े लेवल पे नहीं करते, लेकिन बहुत पुराने टाइम का किया जाता है, तो उसे एचयूएफ बोलते हैं। इसकी लास्ट डेट कब होगी सर टैक्स देने की? अगर कोई एचयूएफ की टैक्स देता है तो इसकी लास्ट डेट होगी इकतीस सात। मैं इसके अंदर मिताक्षरा, दया भाग, इन सब चीज़ों पे नहीं जा रहा। इसके अंदर एचयूएफ के अंदर हमारे इंडिया के अंदर कुछ मिताक्षरा होते हैं, कुछ दया भाग होते हैं। मिताक्षरा हिंदुस्तान में इसका एचयूएफ का मेंबर बनने के लिए क्या करना होता है, अगर आप इसी फैमिली मेंबर में अगर बॉर्न हो जाते हो, इसी फैमिली मेंबर में, मान लेते हैं एक राम और मोहन है, राम मोहन तो नहीं, मान लेते हैं राम और गीता है, और आप यहाँ पे इसी फैमिली मेंबर में कोई भी पर्सन बॉर्न होता है, पैदा होता है, तो ऑटोमेटिक इसका मेंबर बन जाता है वो, और इसका मुखिया कौन होगा? करता होगा। या फिर लीगली तरीके से आपको गोद लिया गया हो तो आप इसके मेंबर बन जाओगे। और दूसरा, अगर आपने किसी भी लड़की से शादी किया हो तो वो ऑटोमेटिकली एचयूएफ का मेंबर बन जाएंगे। तो ये एचयूएफ के मेंबर, कोई मुस्लिम एचयूएफ का मेंबर नहीं हो सकता, क्योंकि ये हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है। तो हिंदू के लिए अनडिवाइडेड मतलब जिसको डिवाइड नहीं किया गया, बोलते हैं ना कि जॉइंट फैमिली है, काइंड ऑफ उस तरीके से, ठीक है ना। तो इसका भी इकतीस सात है। और सर और होता है हमारा कंपनी, सात परसेंट है टोटल, सत्ते पे सत्ता, सात परसेंट। एक है कंपनी, तो कंपनी कौन सा होता है आप बड़े अच्छे से पढ़ते आ रहे हो, जिसके आगे प्राइवेट लिमिटेड लग जाए, लिमिटेड वर्ड लग जाए, उसे बोलते हैं हम कंपनी। तो कंपनी को भी टैक्स देना पड़ेगा, और कंपनी जो है इसका लास्ट डेट होता है तीस सितंबर, इसकी लास्ट डेट है तीस सितंबर, थर्टी सितंबर, तीस नौ, ठीक है, कंपनी का तीस नौ। इसके बाद मान लेते हैं पार्टनरशिप फर्म, मान लेते हैं क्या है partnership firm. Sir partnership firm क्या होता है, आप ध्यान से देखें। मान लेते हैं एक्स और वाई दोनों मिलके एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं और इस बिजनेस को रजिस्ट्रेशन भी करवा लेते हैं, किसमें? पार्टनरशिप एक्ट में। पार्टनरशिप एक्ट में रजिस्ट्रेशन भी करवा लिया तो इसे बोला जाएगा पार्टनरशिप फर्म। इसको जो टैक्स देना होता है, इसकी जो लास्ट डेट होती है वो लास्ट डेट कब होती है सर बताओ इसका? इसका भी तीस नौ, इसका भी तीस सितंबर लास्ट डेट है, ठीक है ना। कितने हो गए? चार। टोटल कितने पर्सन होते हैं हमारे? सात। इसके बाद Association of person, association of person, मैं शॉर्ट फॉर्म में थोड़ा लिख रहा हूं, मेरे पास स्पेस कम है, आप इसे पूरा लिख लेना। एसोसिएशन ऑफ पर्सन या body of individual, body of individual, BOI, AOP BOI. Sir ये क्या होता है? मान लेते हैं एक एक्स है और एक वाई है, इन दोनों ने एक बिजनेस स्टार्ट किया, एक एक्स अलग है और एक वाई अलग है, इंडिविजुअल है दोनों, तो इन दोनों ने बिजनेस स्टार्ट किया, तो इसे बोलेंगे BOI, body of individual. Sir तो ये तो पार्टनरशिप ही हो गया ना, इन्होंने अपने आप को एक्ट में रजिस्ट्रेशन नहीं कराया ना, इसलिए इसे पार्टनरशिप का दर्जा नहीं दिया गया। ये क्या माना जाएगा? बीओआई, ठीक है ना। सेम अगर मान लेते हैं एक एक्स वाई जेड लिमिटेड है, यानी कंपनी है, और एक वाई है, तो दोनों इंडिविजुअल हैं क्या? लेकिन पर्सन तो है। यहां पे क्या था, एक एक्स पर्सन था, वाई था, तो एक्स भी इंडिविजुअल है, वाई भी इंडिविजुअल, तो बॉडी ऑफ इंडिविजुअल। अब X Y Z limited person की डेफिनेशन है, तो ये अलग पर्सन है और वाई एक इंडिविजुअल, ये अलग पर्सन है, तो इसको बोलेंगे association of person, association of person, ठीक है ना। तो सर ये दोनों तो पार्टनरशिप तरीके से है, बिल्कुल पार्टनरशिप तरीके से है, बेसिकली ये ज्वाइंट वेंचर टाइप का होता है और ये पार्टनरशिप एक्ट में रजिस्टर्ड नहीं होते, इसलिए इसको हम इस कैटेगरी में रखते हैं। इसका भी हमारा जो लास्ट डेट होता है नॉर्मली डिपेंड करता है कि किसके ऊपर है, तो इकतीस सात का लास्ट डेट होता है। मैं एक तरीके से बॉडी ऑफ इंडिविजुअल का मान लेता हूं कि इकतीस सात, और डिफरेंट डिफरेंट डेटेड होते हैं कई बार हर सिनेरियो के अंदर। आ, बिल्कुल हम जॉइंट हिंदू फैमिली भी बोल सकते हैं, बिल्कुल सही जवाब है आपका। अक्षय ने बोला इसे जॉइंट हिंदू फैमिली बोल सकते हैं, बिल्कुल सही जवाब है। अभी हम पर्सन देख रहे हैं, कितने देख लिया, एक दो तीन चार पांच। इन पांचों का मैं बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट बता रहा हूं। इंडिविजुअल मैं और आप, कंपनी प्राइवेट लिमिटेड, पार्टनरशिप हम दो लोगों ने मिलकर बिजनेस किया, रजिस्ट्रेशन भी कराया, body individual body of incorp association of person, दो लोगों ने बिजनेस स्टार्ट कर लिया, रजिस्ट्रेशन नहीं कराया। और इसके H U F Hindu undivided family, इसके अंदर कोई मेंबर हिंदू बन सकता है। यहां तक कोई डाउट है तो बताएं, यहां तक कोई डाउट है तो बताएं। नो सर, कोई डाउट नहीं है। चलिए अगला पॉइंट, छठा person, local authority. Local authority, सर लोकल अथॉरिटी क्या होता है? शायद विजुअल में कोई दिक्कत हो थोड़ी बहुत। लोकल अथॉरिटी जिसे एलए भी बोलते हैं, लोकल अथॉरिटी होता है हमारा जैसे कि म्युनिसिपल डिपार्टमेंट एमसीडी, यानी बेसिकली ये गवर्नमेंट के अंडर होता है। एमसीडी हो गया, चाहे छोटे बच्चों का प्राइमरी स्कूल हो गया, तो इसके अंदर आ जाता है, तो इसे बोलते हैं लोकल अथॉरिटी। ये भी टैक्स देते हैं, अलग अलग सिनेरियो है टैक्स देने का, इसलिए मैं डेट स्पेसिफाई नहीं कर रहा यहाँ पे, ठीक है ना। कितने पर्सन हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। इन सभी के बारे में बहुत डिटेल में जानकारी चाहिए ना, तो हमें जाना पड़ेगा सेक्शन दो, इसके बाद थर्टी वन है, तो हम इसको कैसे पढ़ते हैं? टू सबसेक्शन थर्टी वन भी बहुत लोग बोल देते हैं, लेकिन एक्चुअल होता है two clause thirty one, two clause thirty one बोला जाता है डेफिनेशन के बाद, ठीक है ना। यहां तक कोई दिक्कत? चलिए सर अगला पर्सन बता दे। बिल्कुल जी, अगला भी बताएंगे। Artificial judicial person, judicial person, artificial judicial person. अब सर ये क्या होता है आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन? जुडिशियल का मतलब होता है जिसे कानून के अंतर्गत बनाया गया है, जिसे कानून के अंतर्गत बनाया गया है। आ, जिसे कानून के अंडर बनाया गया है, जैसे जिसे पार्लियामेंट एक्ट के अकॉर्डिंग बनाया गया। फॉर एग्जांपल हम यहां पे ले सकते हैं यूनिवर्सिटी, फॉर एग्जांपल हम यहां पे ले सकते हैं हमारा इंस्टीट्यूट आई सी ए आई, हम इसमें DU का भी एक तरीके से एग्जांपल ले सकते हैं, लोकल अथॉरिटी में भी आ सकता है, इसमें भी। और आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन और लोकल अथॉरिटी में कुछ चीजें और बता दूं। लोकल अथॉरिटी के अंदर तो एमसीडी आ गया, बाकी जितने मंदिर है, मस्जिद है, ट्रस्ट है, वो लोकल अथॉरिटी के अंदर कवर्ड हो जाता है, उनको भी टैक्स देना होता है, ठीक है ना। तो सात पर्सन है। तो सर हम क्या इन सभी पर्सन की इनकम के बारे में निकालना सीखेंगे क्या हम income tax में? नहीं बच्चे, हम income tax के अंदर ज्यादा से ज्यादा इंडिविजुअल की इनकम को निकालने की बात करेंगे। हम इन सभी के इनकम को निकालना नहीं सीखते, क्योंकि ये अलग-अलग टॉपिक और अलग-अलग सब्जेक्ट्स बन जाता है। कंपनी के टैक्स को कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग बोला जाता है, बाकी इन सभी का निकाल सकते हैं, पार्टनरशिप टैक्स प्लानिंग का भी निकाला जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि नहीं निकालेंगे, लेकिन ज्यादा से ज्यादा फोकस किस पे होगा हमारा? इंडिविजुअल। सात तरीके का। अब इंडिविजुअल पता है कहां कहां से पैसे कमा सकता है, या इन सभी कहां कहां से पैसे कमा सकते हैं। टोटल पांच जगह है हमारे पास।
पांच जगह है हमारे पास पैसे कमाने के। सर कौन कौन से पांच जगह है जहां से हम पैसे कमा सकते हैं? यानी सात पर्सन है जो पांच ही जगह से पैसे कमाए जा सकते हैं। देखिए नंबर वन, या तो जॉब करेगा तो कहां से पैसे कमाएगा ये? सर सैलरी से। नंबर दो, अगर मकान किराए पे दे रखा है इसने तो रेंट आएगा तो उसे बोलेंगे हाउस प्रॉपर्टी। नंबर थ्री, अगर इसका बिजनेस है तो business and profession. Number four, अगर कोई मकान खरीद बिक्री कर रहा है तो कैपिटल गेन। ये सारे चैप्टर हैं हमें जो पढ़ने हैं। नंबर फाइव, इसके अलावा जुआ वगैरह खेल लिया, लॉटरी वगैरह जीत गया तो अदर सोर्स, ब्याज वगैरह के लिए अदर सोर्स। तो हमारे टोटल कितने जगह से पैसे कमाए जाते हैं वो टोटल है पांच जगह, और इस पांच जगह से जो पैसे कमाए जाते हैं उसको बोला जाता है हेड्स ऑफ इनकम। तो कितने हेड्स ऑफ इनकम है हमारे? पांच। Salary, house property, business and profession बोला जाता है, कैपिटल गेन और अदर सोर्स। हाँ जी, ये पांच जगह से इनकम होता है, इसके अलावा और इनकम नहीं होता। तो सर कितने चैप्टर हैं income tax के अंदर, हमें यह भी समझना चाहिए। तो आप एक चीज ध्यान रखें, जैसे कि इलेवेंथ क्लास की मैं बात करता हूं, सिंपल इलेवेंथ क्लास के अंदर आपके पास देखा जाए तो मेन मुद्दे की बात थी ना, तो फाइनल अकाउंट थी, क्योंकि जर्नल सिखाया गया, लेजर सिखाया गया, ट्रायल सिखाया गया, तभी फाइनल अकाउंट कर पाए आप। तो हमारा मेन मुद्दे की बात कर्क्स तो था प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट बनाना। उसके लिए हमने जर्नल सीखा, लेजर सीखा, ट्रायल बैलेंस सीखा, रेक्टिफिकेशन सीखा, डेप्रिसिएशन सीखा, बिल्स ऑफ एक्सचेंज सीखा, इन सभी बातों को समझाया गया ताकि हम अच्छे से बैलेंस शीट बनाना सीख सकें। सेम ऐसे income tax के अंदर आपके इन्हीं पांच इनकम को निकालना सिखाया जाता है, लेकिन इन पांच इनकम को निकालने के लिए और छोटे-छोटे काफी सारे चैप्टर बना दिए गए हैं, जैसे set off and carry forward, clubbing of income, agriculture income और डिडक्शन, बहुत सारे छोटे-छोटे चैप्टर जो हम पढ़ेंगे। तो बेसिकली आज हमने क्या-क्या पढ़ लिया, एक बार फिर से मैं रिवाइज कर देता हूं कौन-कौन से इनकम देख लिया हमने। आज हमने देख लिया असेसमेंट ईयर का मीनिंग, आज हमने देख लिया प्रीवियस ईयर का मीनिंग, आज हमने देख लिया कि एसएससी किसे बोलेंगे, और एसएससी के साथ साथ पर्सन कितने, सात पर्सन है। इस पर्सन को हमने देख लिया कि individual, HUF, company, partnership firm, association of person, body of individual, local authority और आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, इन सभी को देख लिया। और कितने हेड्स ऑफ इनकम है हमारे, ये जो मैंने लिखा है ये हमारे हेड्स ऑफ इनकम है। टोटल हेड्स ऑफ इनकम कितने हमारे, पांच हेड ऑफ इनकम।
हेड्स ऑफ इनकम। तो ये हमारे टोटल हेड्स ऑफ इनकम कितने हैं? हमारे पांच है। तो इसको फटाफट नोट करिए। फर्स्ट चैप्टर की मैं बात करूं तो फर्स्ट चैप्टर के अंदर एक टैक्स रेट और है, बाकी कुछ भी नहीं है। फर्स्ट चैप्टर में इंट्रो था और जो इंट्रो हमें सीखना था वो हमने सीख लिया। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये तीनों पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, इसमें से अक्सर ही क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, आपको जो पीडीएफ नोट्स दिए जाएंगे उसमें सारे क्वेश्चंस भी होंगे, टेन ईयर जो लोगे उसके अंदर भी मिल जाएगा आपको। और क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपका असेसमेंट ईयर को डिफाइन करें, प्रीवियस ईयर को डिफाइन करें, या फिर एसएससी क्या होता है इसको डिफाइन करें, प्रीवियस ईयर क्या हमारा बारह महीने से कम का हो सकता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन हमारा दिया जाता है। फटाफट से इसको नोट करिए, आप नोट करिए। इसका है टू नाइन में सेक्शन, ठीक है, डन। आज हम यहीं तक करते हैं इसको। इसके बाद हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखेंगे, न्यू चैप्टर ही देखेंगे जिसका नाम होगा रेजिडेंशियल स्टेटस। इसको फिलहाल नोट कर लीजिए आप सभी।